आप सभी बच्चों का एक बार फिर से स्वागत है 10 का दम वीडियो सीरीज में, जहां 10 मिनट के आसपास की वीडियो लेंथ में हम खत्म करते हैं अपना एक टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है Bharat Ratna सम्मान, जो आप सब जानते हैं कितना महत्वपूर्ण है, कितने सारे क्वेश्चंस हमको अलग-अलग एग्जाम्स में Bharat Ratna से देखने को मिलता है। और इस साल तो भाई 5 Bharat Ratna Award दिए जाने की घोषणा ऑलरेडी हो गई 2024 में, इसलिए तो टॉपिक बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। पीडीएफ आपको मिलेगी history by Mayur sir Telegram group में, जिसका ये है क्यूआर कोड, आप स्कैन करके जुड़ जाइए। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है भाई? तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है Bharat Ratna. अच्छा, ये है सर्वोच्च नागरिक सम्मान, भारत का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर। जो दूसरा सर्वोच्च सम्मान है वो क्या है भाई? पद्म विभूषण। ये क्या है? दूसरा सर्वोच्च सम्मान, सेकंड हाईएस्ट, तो दूसरा सर्वोच्च सम्मान। अच्छा, कई बच्चों को कंफ्यूजन होता है सर परमवीर चक्र, परमवीर चक्र सिविलियंस को नहीं दिया जाता है। परमवीर चक्र एक सैन्य अलंकरण है। क्या है भाई? एक मिलिट्री ऑनर है, तो ये आर्म्ड फोर्सेस को दिया जाता है। ये एक सैन्य अलंकरण है, ये सिविलियन ऑनर नहीं है। तो हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है Bharat Ratna. नेक्स्ट बात करें, Bharat Ratna puraskar पहली बार कब प्रदान किया गया? 1954 में राजेंद्र प्रसाद साहब ने इसको शुरू करने की बात कही थी कि भाई इसको शुरू करते हैं, ये उनका आइडिया था और 1954 में शुरू किया गया। कितने लोगों को Bharat Ratna दिया गया? तो वर्ष उन्नीस सौ चौवन में निम्न में से किन्हें Bharat Ratna से सम्मानित किया गया? चंद्रशेखर वेंकटरमन, सही बात है। चक्रवर्ती राजगोपालचारी, सही बात है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ये भी सही जवाब है। तो भाई इसका क्वेश्चन का सही जवाब है ऑल दी अबव। कैसे याद रखेंगे? अगर आप नोटिस करोगे तो क्या लिखा है? राजगोपालचारी आर, वेंकट रमन आर, और देखो राधा कृष्णन आर। तो भाई क्या है याद रखना है, तो आर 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 पिक्चर आई थी ना, R R R Naatu Naatu song, वो ऑस्कर भी मिला था। तो भाई वैसे ही याद रखना है, Bharat Ratna में भी क्या आ रहा है भाई? Bharat Ratna में भी आ रहा है आर। तो 1954 में आर आर आर। ये जो चंद्रशेखर वेंकट रमन है भाई, इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। 1930 में नोबेल प्राइज इनको मिला। किसमें मिला नोबेल प्राइज? तो भाई फिजिक्स में, फिजिक्स में इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है रमन इफेक्ट के लिए, जिसकी इनने खोज की थी, रमन इफेक्ट को दुनिया के सामने लाकर बताया था। तो यहां पर आपके लिए भी भाई प्रथम प्रथम किसको मिला, आप इसको भी देख सकते हो, वही चीजें वही नाम है। तो तीन लोग हैं, आर उनके नाम में शामिल है, ऐसे याद रख सकते हो। अब तक कुल कितने लोगों को Bharat Ratna puraskar से सम्मानित किया जा चुका है? 53। तो भाई 48 का ये आंकड़ा था इस साल से पहले तक, यानी 2024 की शुरुआत में कितना था? 48। और अब क्योंकि 2024 में 5 लोगों को मिल चुका है भाई, तो अब कितना आंकड़ा हो गया? 53 हो गया। नेक्स्ट बात करेंगे, मरणोपरांत Bharat Ratna से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री साहब सबसे पहले ऐसे व्यक्ति थे जिनको मरने के बाद ये सम्मान मिला। ऐसे तो पहले तीन व्यक्ति वो आर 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 हो गए, लेकिन मरणोपरांत सबसे पहले किसको मिला कि मरने के उपरांत मिला हो, तो 1966 में भारत के प्रधानमंत्री, जो भारत के प्रधानमंत्री रह चुके लाल बहादुर शास्त्री साहब को मिला Bharat Ratna सम्मान। First Indian women awardee of Bharat Ratna, पहली महिला जिनको Bharat Ratna सम्मान मिला भाई इंदिरा गांधी।
आज तक 53 में से केवल पाँच ही महिलाओं को Bharat Ratna सम्मान मिला है, तो वो कौन-कौन है? सबसे पहले देखेंगे इंदिरा गांधी जी को मिला 1971 में, इंडिया पाकिस्तान वॉर में इंडिया जीता था, प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जी थी, तो इसलिए भाई 1971 में इनको Bharat Ratna दिया गया। उस टाइम पर इनका ही रूल चल रहा था, मतलब ये खुद ही प्रधानमंत्री भी थी, ठीक है ना, और उसी टाइम पे इनने अपना ही नाम प्रेसिडेंट को रिकमेंड किया और इनको Bharat Ratna मिला। नेक्स्ट है भाई मदर टेरेसा 1980। मदर टेरेसा की बात करें तो 1979 में मदर टेरेसा को नोबेल प्राइज मिला। इनने गरीबों के लिए, जरूरतमंदों के लिए बहुत काम किया है, तो इनको 1979 में क्या मिला भाई? Nobel prize. और 1980 में भारत सरकार ने इनको, यानी अगले साल Bharat Ratna दिया। ऐसा हम आगे चल के अमर्त्य सेन साहब के साथ भी देखेंगे क्या कि भाई पहले नोबेल प्राइज मिलता है तो पहले वैश्विक स्तर पर रिकॉग्निशन मिलता है, फिर भारत सरकार रिकॉग्नाइज करती है। तो 1980 में मदर टेरेसा को नोबेल प्राइज। अरुणा आसफ अली भाई 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट में इनका बहुत योगदान था। इनको 1942 की रानी लक्ष्मीबाई भी बोलते हैं, इनको 1997 में मिला। एम एस सुब्बुलक्ष्मी ये पहली सिंगर हैं जिनको Bharat Ratna सम्मान मिला है, 1998 तमिलनाडु से संबंध रखती हैं। तो 1971, 1980, 1997, 1998 और लता मंगेशकर जिनको स्वर कोकिला भी कहा जाता है, तो इनको भाई 2001 में मिला है। तो ये बच्चे सभी ईयर जरूरी हैं। लता मंगेशकर जी को 2001 में मिला है Bharat Ratna सम्मान, इनको स्वर कोकिला बोलते हैं इनकी सुरीली ब्यूटीफुल आवाज के लिए। नेक्स्ट बात करें भाई, यहां पर आप सभी बच्चों के लिए वो पूरी लिस्ट है कि किन किन प्रधानमंत्रियों को मिला है। जैसे हमने बोला इंदिरा गांधी जी को मिला है, और भी प्रधानमंत्रियों को मिला है। तो देखो जवाहरलाल नेहरू साहब को मिला, इनको भी इनके कार्यकाल के दौरान ही मिला था, ठीक है। फिर उनकी बेटी इंदिरा गांधी को मिला, फिर उनके बेटे राजीव गांधी को मिला। तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि नेहरू जी, इंदिरा जी और फिर राजीव गांधी जी। लाल बहादुर शास्त्री तो मरणोपरांत मिला ही है, पहले व्यक्ति हैं मरने के उपरांत, तो ये तो आपको नाम याद है। अच्छा, चौधरी चरण सिंह और नरसिम्हा राव, इनको 2024 में नाम आए, तो ये बहुत जरूरी है, ये भी आप याद रखते ही हो, अभी आपको रखना ही पड़ेगा। अटल बिहारी वाजपेयी, इनको 2015 में मिला। अब बचे कितने भाई, ये दो लोग जो आपको अलग से मेहनत करनी पड़ेगी, बाकी लोगों का तो वैसे भी आपको याद हो ही जाता है। तो भाई मोरारजी देसाई ये पहले नॉन कांग्रेस पीएम है, पहले गैर कांग्रेसी पीएम है, जनता दल इनकी पार्टी का नाम था। और गुलजारी लाल नंदा, इनको भी मिला है, क्या मिला है भाई, ये Bharat Ratna सम्मान। तो गुलजारी लाल नंदा ना अंतिम, ये गुलजारी लाल नंदा एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर, कार्यवाहक प्रधानमंत्री दो बार रहे थे, ठीक है बच्चे, या जिनको हम अंतरिम प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं। नेक्स्ट देखो, वर्ष 2024 में कितने लोगों को मरणोपरांत Bharat Ratna से सम्मानित किया गया भाई? तो देखो 2024 में कुल पांच लोगों को Bharat Ratna मिला, जिन पांच में से चार लोगों को मरणोपरांत मिला। सिर्फ अडवाणी जी ऐसे हैं जिनको Bharat Ratna इस साल नाम आया है, लेकिन अभी वो जीवित हैं। अडवाणी साहब की अभी की उम्र है 96 ईयर्स, बताओ भाई अभी भी वो जीवित हैं। तो कहने का मतलब है कि पांच में से चार लोगों को मरणोपरांत मिला और एक व्यक्ति अभी भी जीवित है।
किन पांच लोगों को मिला है? तो भाई karpoori thakur ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, लाल कृष्ण आडवाणी ये देश के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे तो 2002 से 2004 के बीच में लाल कृष्ण आडवाणी डिप्यूटी प्रधानमंत्री थे, बीजेपी से संबंधित है, ठीक है। नरसिम्हा राव साहब को 2024 में, चौधरी चरण सिंह साहब को 2024 में, इनके बारे में आगे चर्चा करेंगे। और एम एस स्वामीनाथन साहब जो हरित क्रांति से संबंधित है उनको भी मिला है Bharat Ratna सम्मान, इन पर भी क्वेश्चन आगे आएगा। तो इन पांच लोगों में से एकमात्र जीवित आडवाणी साहब है, बाकी चार की मृत्यु हो चुकी है, ठीक है भाई। तो यहाँ पर आपके लिए इमेजेस भी हैं, karpoori thakur है, ये नरसिम्हा राव है, लाल कृष्ण आडवाणी है, ये है चौधरी चरण सिंह और ये है एम एस स्वामीनाथन जो ग्रीन रेवोल्यूशन से संबंधित है। नेक्स्ट बात करें, वर्ष 2024 के Bharat Ratna से सम्मानित karpoori thakur किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री? बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री। नेक्स्ट बात देखो, Bharat Ratna से सम्मानित चौधरी चरण सिंह का संबंध किस राज्य से था? ये उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो भाई चौधरी चरण सिंह 1979 से 1980 के बीच में इंडिया के पांचवें प्रधानमंत्री रह चुके हैं। इनकी पार्टी का नाम था जनता दल। क्या नाम है भाई? जनता दल या जनता पार्टी। तो जनता दल, जनता पार्टी, जैसे अभी हम मोरारजी देसाई साहब की बात कर रहे थे, वो भी जनता पार्टी से, जनता दल से, और चौधरी चरण सिंह भी जनता दल से, लेकिन ये पहले यूपी के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर रहते हुए किसानों के लिए कई योजना, कार्यक्रम, कानून लाए, इसलिए इनको किसानों का मसीहा कहा जाता है। किसको? चौधरी चरण सिंह को। यहां पर मैं लिख देता हूं भाई, क्या कहा जाता है? किसानों का मसीहा इनको कहा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वर्ष 2024 के Bharat Ratna से सम्मानित नरसिम्हा राव किस राज्य से संबंधित हैं? भाई नरसिम्हा राव आंध्र प्रदेश से संबंधित है, ठीक है, नरसिम्हा राव आंध्र प्रदेश से संबंधित हैं। तो भाई पीवी नरसिम्हा राव जब 1991 से 1996 के बीच में ये देश के प्राइम मिनिस्टर रहे और उस टाइम पर देश में वित्तीय संकट था भाई, बहुत खतरनाक फाइनेंशियल क्राइसिस था, वित्तीय संकट था, और वहां पर LPG reforms, liberalisation, privatisation, globalisation, यानी उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण की जो नीतियां इनने अपनाई, जिसकी वजह से देश उस आर्थिक संकट से बाहर आया। तो पीवी नरसिम्हा राव आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके। नेक्स्ट बात करते हैं भाई, तो यहां पर आप बच्चों के लिए ये अलग-अलग प्राइम मिनिस्टर्स भी मौजूद हैं, इनके नाम और इनका टेन्योर कब से कब तक थे, तो भाई यहीं पर आप देख सकते हो पीवी नरसिम्हा राव यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री। तो भाई नेक्स्ट है वर्ष 2024 के Bharat Ratna से सम्मानित एम एस स्वामीनाथन, तो ये किस क्रांति से संबंधित है? हरित क्रांति। पहले देश इंडिया हरित क्रांति से पहले आयातक होता था फूड ग्रेन्स का, अनाज का, यानी इंपोर्ट करते थे, और लगभग 20 साल के इस ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद रिजल्ट ये निकला कि हम एक्सपोर्टर हो गए, निर्यातक बन गए, तो बहुत बड़ी क्रांति है। एम एस स्वामीनाथन साहब एक कृषि वैज्ञानिक हैं और इनके नाम के आधार पर ही एक सम्मान भी शुरू किया गया है, एम एस स्वामीनाथन अवार्ड। क्या एम एस स्वामीनाथन अवार्ड भी शुरू किया गया है, ठीक है बच्चे, ये भी बात आपको दिमाग में रखनी है। नेक्स्ट देखो, एम एस स्वामीनाथन को प्रथम विश्व खाद्य पुरस्कार किस वर्ष प्रदान किया गया?
वर्ल्ड फूड प्राइज, तो भाई दुनिया में पहली बार एक प्राइज शुरू किया गया वर्ल्ड फूड प्राइज, और सबसे पहले किसको दिया गया? एम एस स्वामीनाथन साहब को 1987 में दिया गया। वर्ष 2024 के Bharat Ratna से सम्मानित अडवाणी साहब को पद्म विभूषण कब दिया गया? भाई देखो 2024 में इनको क्या दिया जा रहा है तो Bharat Ratna, लेकिन इनको पद्म विभूषण भी पहले दे चुके हैं 2015 में। ये कौन थे भाई? डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। कब रहे थे? 2002 से 2004 के बीच में ये रह चुके हैं। जब अटल बिहारी वाजपेयी पीएम थे तब ये डिप्यूटी पीएम थे। इनकी किताबों पर चर्चा करते हैं, एग्जाम में आ सकती है। My country life my life यानी मेरा देश मेरा जीवन, my take a prisoner's scrap book, नजरबंद लोकतंत्र और राष्ट्र सर्वोपरि। बच्चे इसमें से कोई भी एग्जाम में आ सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट है माय कंट्री माय लाइफ, ये तो पहले ही एग्जाम में आता रहता था। अब सोचो अब तो ये करंट में अभी मुद्दा आ गया क्योंकि Bharat Ratna मिला तो निश्चित रूप से अभी किताब और ज्यादा महत्वपूर्ण। इसके अलावा राष्ट्र सर्वोपरि, अ प्रिजनर्स स्क्रैप बुक, नजरबंद लोकतंत्र और माय टेक। Bharat Ratna puraskar प्राप्तकर्ता को कितनी राशि प्रदान की जाती है? जीरो, कोई राशि प्रदान नहीं की जाती, इसमें कोई मौद्रिक अनुदान नहीं होता है। भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद साहब को कब मिला Bharat Ratna Award? 1962 में। 1950 से 62 तक राष्ट्रपति रहे कौन? राजेंद्र प्रसाद साहब। और जब इनका टेन्योर खत्म हुआ तब 1962 में इनको Bharat Ratna सम्मान दिया गया राजेंद्र प्रसाद साहब को। मदर टेरेसा को Bharat Ratna किस वर्ष प्रदान किया गया? मदर टेरेसा को 1980 में प्रदान किया गया। मैंने आपको बताया 1970 में इनको नोबेल प्राइज मिला था और फिर मैंने आपको बता दिया 1980 में इनको Bharat Ratna मिला। Bharat Ratna से सम्मानित होने वाले पहले विदेशी व्यक्ति का नाम क्या है? खान अब्दुल गफ्फार खान। तो आजादी के बाद इनके ये पाकिस्तानी सिटीजन बन गए भाई, क्योंकि आजादी के बाद ये जिस क्षेत्र में थे वो पाकिस्तान में था, ये पाकिस्तानी सिटीजन बन गए। तो बच्चे ये पहले नॉन इंडियन है, आज तक दो नॉन इंडियन को मिल चुका है Bharat Ratna, खान अब्दुल गफ्फार खान और नेल्सन मंडेला। तो खान अब्दुल गफ्फार खान साहब को कब मिला? 1987 में मिला। नेक्स्ट बात करते हैं भाई, भीमराव अंबेडकर को किस वर्ष Bharat Ratna puraskar प्रदान किया गया? तो भीमराव अंबेडकर साहब और नेल्सन मंडेला दोनों को ही भाई 1990 में प्रदान किया गया। तो ये बात दिमाग में रखना। तो भीमराव अंबेडकर और नेल्सन मंडेला दोनों को 1990। भाई नेल्सन मंडेला हो गया क्वेश्चन का जवाब 1990। भारत के लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल साहब को 1991 में दिया गया, तो अगले साल। तो 1987 में खान अब्दुल गफ्फार खान, 1990 में नेल्सन मंडेला और बी आर अंबेडकर साहब, और 1991 में सरदार वल्लभ भाई पटेल। Bharat Ratna से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय गायक भाई एम एस सुब्बुलक्ष्मी 1998, ठीक है, ये शास्त्रीय गायक है, शास्त्रीय संगीत, classical music, classical singer. Amartya Sen साहब को किस वर्ष Bharat Ratna puraskar मिला भाई? तो 1998 में इनको नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स में, तो अर्थशास्त्र में नोबेल प्राइज मिला। और अगले साल भारत सरकार जागी और बोलती कि 1999 में Bharat Ratna आपको दे रहे हैं। भाई सबसे यंगेस्ट पर्सन कौन है जिनको Bharat Ratna मिला? तो 2000 में सचिन तेंदुलकर सबसे यंगेस्ट भी हैं और पहले स्पोर्ट्स खिलाड़ी हैं जिनको मिला है। तो यहाँ पर आपके लिए रिसेंट वाले सारे Bharat Ratna जीतने वाले लोग हैं। Sachin Tendulkar, CNR Rao, CNR Rao scientist हैं 2014, ये पहले खिलाड़ी भी हैं, पहले स्पोर्ट्स पर्सन जिनको Bharat Ratna मिला वो भी सचिन तेंदुलकर और यंगेस्ट भी हैं 2014 14। फिर मदन मोहन मालवीय और अटल बिहारी वाजपेयी 15 में। फिर भाई यहाँ पर प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका, तो इसको आप याद रख सकते हो, पीएनबी, पीएनबी बैंक है। तो प्रणब मुखर्जी भारत के राष्ट्रपति रह चुके, नानाजी देशमुख ये एक समाज सेवक हैं और भूपेन हजारिका ये असम के सिंगर है। तो भाई ये है रिसेंट लोग। 2019 से 23 के बीच में फिर किसी को नहीं मिला, फिर सीधे 2024 में 5 लोगों को मिला, 19 से 23 में किसी को नहीं मिला। मुझे उम्मीद है भाई आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। आज का क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस महिला को Bharat Ratna puraskar प्राप्त नहीं हुआ है? आप कॉमेंट सेक्शन में बताइएगा। अरुणा आसफ अली, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, सुचेता कृपलानी, लता मंगेशकर, किसको प्राप्त नहीं हुआ है? मुझे उम्मीद है बच्चे आज की क्लास अच्छी लगी होगी। कमेंट सेक्शन में बताइएगा होमवर्क का जवाब और आपको क्लास कैसी लगी। Okay, thank you, tata.